27 सितंबर 2024 की रात को इसराइल ने लिबनान की राजधानी बेरूत पर करीब 80 टन के बंकर रोधी बम गिराए जिसमें हिजबुल्ला प्रमुक हसन नसरल्ला समेत कई कमांडर मारे गए और अब नसरल्ला की मौत के बाद पूरा मिडलीस्ट इसराइल के बतले की आग में जल उठा है लिबनान में एक तरफ जहां अफरात अफरी का माहौल है वहीं दूसरी तरफ हिजबुल्ला का मनोबल कम नहीं हुआ है बलकि उसने भी इसराइल के उपर ताबर तोड हमले शुरू कर दिये हैं दरसल हिजबुल्ला ने इसराइल के ओफेक कैम्प को फादी वन रॉकेट हमलों से दहला कर रख दिया इस हमले के तुरंत बाद अलमनारा सेटल्मेंट पर हिजबुल्ला के रॉकेट बरसने लगे हिजबुल्ला के मताबग उसने इसराइल के सा आर सेटल्मेंट पर रॉकेटों का पूरा जथ्था फायर किया साथ ही सफ़ाज शहर पर भी कई रॉकेट गिराए हैं हिजबुल्ला साफेद तक नहीं रुका बलकि उसने रोश्पिना सेटलमेंट पर रॉकेटों के जथे फायर किये हिजबुल्ला के मताबिक वो लिबनान की सुरक्षा और गाजा के समर्थन में अपने हमले जारी रखेगा और यहीं वजबुल्ला ने स्नोबर सेटलमेंट को रॉकेटों के एक जथे से जला कर खाक कर दिया वहीं रामिया साइट पर तो पहले हिजबुल्ला ने आईडियफ की मूवमेंट पर नजर रखी और फिर उसने उसके उपर जम कर गोला बारूद बरसाया हिजबुल्ला का कहना है कि उसका ये हमला सीधा और सटीक रहा वहीं अलियाकिम कैम्पर तो हिजबुल्ला ने ड्रोन्स का पूरा जुन्ड ही दाग दिया जो आईडियफ के ठिकाने पर जाफटे हिजबुल्ला की माने तो उसने शतूला सेटलमेंट पर भी कई रॉकेट बरसाये हैं इसके अलावा कफार चौबा हिल्स पर भी उसने जम कर बंबारी की है इसके अलावा हिजबुल्ला ने डादो मिलिटरी बेस और साफेज सेन निचौकी पर हमले का एक वीडियो भी जारी किया है इस वीडियो में एक लॉंचर दिख रहा है जिसमें दरजनों रॉकेट भरे गए हैं और अचानक ये रॉकेट फायर होने लगते हैं हिजबुल्ला के इन हमलों के बीच इसराइली सेना अपने विकराल रूप में आ चुकी है वो हर एक मिनट और हर एक सेकंड में लेबनान पर बंबारी कर रही है इसराइल ने 29 सितंबर 2024 को लेबनान के अलग-अलग हिस्सों में जम कर बंबारी की और आईडियफ के इन हमलों में करीब 105 से ज्यादा लोग मारे गए जबकी साड़े 300 से ज्यादा लोग घायल भी हुए लेकिन बड़ी बात यह है कि आईडियफ के हमलों में हिजबुला के वरिष्ट राजनीतिक अधिकारी शेख नबील काउक की भी मौत हो गई रिपोर्ट्स के मुताबिक एनल देलब के पास आईडियफ के हमलों में दो रिहाईशी इमारतें मिट्टी में मिल गई जिसमें 32 लोग मारे गए हाला कि इन हमलों को लेकर आईडियफ का कहना है कि उसने हिजबुला के ठिकानों पर हमला किया जबकि लेबनान के अधिकारियों का आरौप है कि आईडियफ ने दक्षनी लेबनान के बैका बालबेक हरमेल इलाकों में आम नागरिकों के घरों पर हमले किये और इन हमलों को लेकर लेबनानी मीडिया का दावा है कि बेरूत के बीचो बीच आईडियफ ने कोला ब्रिज इलाके में हवाई हमले किये बड़ी बात ये है कि गाजा युद शुरू होने के बाद आईडियफ का ये पहला हमला है जो लेबनान के इतने भीतर और बीचो बीच हुआ वहीं अब आईडियफ उन इलाकों पर भी हमले कर रही है जो अभी तक सुरक्षित माने जा रहे थे इसका जीता जागता उधारन बेरूत नगरपालिका पर आईडियफ का हमला है जो बेरूत में एक सुरक्षित शेल्टर माना जा रहा था लेकिन अब ये इलाका भी आईडियफ के हमलों की चपेट में आ चुका है जजए के जढ है